Hello students, welcome back to the channel हम लोग class 9th का chapter number 8 पढ़ रहे है motion जिसमें हम लोगों ने पिछली class में introduction ले लिया था types of motion के बारे में हमने जाना था साथ में हमने distance और displacement की बीच में difference भी जाना था और speed और velocity के बीच में का difference है वो भी जाना था आज हम लोग स्टार्ट करेंगे acceleration से acceleration हमारा आज का topic acceleration का मतलब होता क्या है ठीक है सबसे पहले हम definition लिख लेते हैं then हम लोग समझने कोशिश करते है rate of change of velocity rate of change of velocity यही क्या कहलाता है हमारा acceleration कहलाता है कहने का मतलब क्या है अगर मैं formula की बात करो तो यहाँ पे a acceleration को denote करता है v upon में t हो जाता है अगर आपने math अच्छी तरीके से पढ़ी हो तो आपको एक चीज बहुत पता होगी यहाँ पे यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है कि directly proportional है v के और a जो है inverse relation है t के साथ ठीक है अब यह directly और inverse relation से हम लोग समझते क्या acceleration अगर मैं आपको बोलू कि कोई भी चीज है वो अगर मालों के भी 6 km प्रती घंटा के साफ से चल रही थी अब वो 10 सेकेंड बाद जो है वो 40 km प्रती घंटा के साफ से चल रही है तो गाडी ने accelerate किया आप लोगों ने देखा होगा कि जब हम लोग गाड़ी को accelerate करते तो गाड़ी तेज भगती है तो वही acceleration है हिंदी में से तोरण कहा जाता है इसका मतलब क्या होता है कैसे होता है वो समझो अगर आप accelerate करोगे गाड़ी को जाहिर सी बात है गाड़ी की velocity बढ़ जाएगी गाड़ी को accelerate किया गाड़ी और तेज चलने लग गई तो इसको हमनों क्या बोला गाड़ी accelerate होगे जैसे अगर मालो आप कहीं बाहर गए हो ठीक है सिद्धी सी बात है यह directly proportional है अगर वहीं पर और यहां पर देखो इन्वर्स रिलेशन टाइम के साथ किस तरीके से है अगर आप लोग की मम्मी कहते है कि बेटर समय दो मिनिट के अंदर घर पे आजा ठीक है दो मिनिट में घर पे आजा और आपको क्या करना है घर जल्दी प जब अग्त्विन क आम से चल रहे हो अराम अराम से आखा तो अगर मम्मी किटव कं में लगए जल्दी से अगया तो आफने नहीं चलशाने का मकसद था ठीक है अब यहाँ पर देखो acceleration की जब हम SI unit की बात करते हैं तो मैंने आपको कहा था ना कि SI unit हम लोग बनाना सीखेंगे तो यहाँ पर velocity की हमने पढ़ी थी क्या होती है मीटर पर second होती है time की क्या होती है second होती है यहने कि एक्सिलिएशन हुआ तो एक्सिलिएशन का concept आई हूप आप आप लोग को समझ में आया हो चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर दो इस तरीकी की वीडियो से आप लोग को मिलती रहेंगी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक भी कर देना और अपने दोस्तों के साथ कोशन का कोशन है वो ना हो रहा हो तो आप ये तीन फॉर्मूले लगाओ आपके सारे कोशन सॉल्व हो जाएंगे दिलिए तो पहले मैं आप लोगो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन सिखाऊंगा देन मैं आगे प्रोसीड करूंगा बच्चों अगर आप लोग क्लास 6 में जवाहर नवोदय विद्याले में एडमीशन लेने के लिए तयारी कर रहे हो 2022 सेशन के लिए तो आप लोग के लिए आज मैं एक बहुती बेस्ट बुक लेकर आया हूं ये बुक लॉंच करी गई है चक्षू पब्लिकेशन के द्वारा जैसा कि आप लोग यहां सामने स्क् पियार किया है और इसमें आप लोग को पिछले 15 साल के जो कुशंस है वू सब उठाके इस बुक में डाले गए और जितने important कोश्चन हो सकते वह भी बूठके अंदर है और इसे के साथ कुछ बाते क्या है इस बुक कि कि इसके अदर आप लोग को 8 सैंपल पेपर भी वो भी salt मिलेगा और 7 में आप लोग को हर एक topic यानि कि 3 section आते हैं 3 section में सबसे पहला आपका हो जाएगा मांसिक परिक्षण हो जाएगा दूसरा हो जाएगा अंक गणिती है परिक्षण और तीसा हो जाएगा भासा परिक्षण तो तीनों के अंदर आप लोग को अलग-अलग section के questions मिलेंगे और साथ में आपको 6 test paper भी मिलेंगे जिनसे आप लोग अपना खुद का टेस्ट ले सकते हो कि आप लोग में कितना gather कर ली information आप लोग को कितना आता है तो हर एक माइने में ये बुक आप लोग के लिए best होने वाली है साथ में इसके अंदर टोटल धाई हजार questions है जो की आप लोग के लिए बहुत होंगे और आप लोग साथ में आप इस फारे डाउट क्लियर हो जाएंगे और इस बुक को खरीदने के बाद आप लोग को कोई दूसरी बुक खरेदने की ज़रूर नहीं पढ़ने वाली है अब बात आती है कि आप लोग इस बुक को खरीदो कैसे तो आप लोग इस बुक को अपने nearby store से खरीच सकते हैं और साथ म अब हम लोग graphical representation of motion समझ लेते हैं यहां पर मैंने आप लोग को graph से तीनों के तीनों जो equation है उनको derive करके भी दिखाया है और समझाओंगा भी देखिए ध्यान से यहां पर हमने एक तरीके graph खीचा है जहां पर यहां पर origin दिख रहा है आपको और यह वाली line जो है वह हमारा time क को denote कर रही है और यह वाली line जो है वह velocity को denote कर रही है ठीक है यहां पर हमने OA ले लिया और यहां पर DC और यह हमने imaginary lines ड्रॉ करी है और यह हमने AB से हमने acceleration दिखा है यहां पर तीक आप देखिए कुछ बाते आपको assume करके चलनी है आपको यहां पर पूरा का पूरा proof नहीं करना प्रूफ करने के लिए नहीं आएगा लेकिन ऐसी question लगा के question solve करने के लिए जरूर आएगा तो यहां पर देखो AD parallel OC हमने मान लिया जो यह AD line है इसको हमने किसके parallel मान लिया OC के क्योंकि दोनों बराबर जा रही है और यहां पर BC बराबर क्या हो जाएगा BD plus DC यह पूरी यह पूरी line BC है इसको हम BD plus DC भी लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं बिल्कुल लिख सकते हैं ठीक है आब यहां पर हमें पता है जब यह दोनों line लाईने बराबर है याने कि AD और OC बराबर है तो यहां पर DC और AO भी बराबर होगा तो मैं DC की जगह पर हम पर OA फिर के AO लिग यहां पर जब मेरे पास वच्चो यह आगय तो इसकी जगा पर देखी यह पूरी V है तो यह भी पूरी V होगी, तो यहां पर हमेने इसको क्या कर दिया विरक दिया OA हमारा कितना है? OA यहां पर लिखा है तो यह हमारा U है तो इसको हमने U रख दिया तो जब मैं इस पूरे को solve करूंगा तो यहां पर देखो कैसे मुझे BD की value रहें के निकालनी BC की value V है और OA की value हमारी कितनी है U तो U धर आ जाएगा माइनस हो जाएगा तो क्यों हो जाएगा BD is equal to V minus U तो हमने यहां पर BD की value निकालनी V minus U करके ठीके चलो आगे देखो अब हमने तीनों की तीनों equation को जो है proof किया है तो first equation velocity time relation है यहां पर आप लोग देखो गए हमें पता acceleration क्या होता है velocity upon में time होता है और velocity है तो velocity को हमने BD माना यानि कि यहां से लेके यहां तक हमारी velocity है और साथ में AD AD हमारा कहां से है यहां से यहां तक यह time है ठीक है आप OC भी लिख सकते हो तो BD upon में OC हमने लिख दिए हां पर क्यों यह OC भी तो हमारा time ही है OC को हमने T माना था ठीक है और acceleration क्या होता है velocity upon में time होता है यहां पर थीक velocity upon में time तो यहां पर हमने velocity हमने किसको माना था BD को तो यहां पर BD रख दोगे देखो substitute करना है generally तो substitute जब करोगे यहां पर तो A is equal to कितना हो जाएगा BD और OC की जगा पर हमने T रख दिया तो यहां पर T आ गया यही वाली equation आपके पास आई then finally अगर BD की value यहां से निकालोगे तो T यहां चला जाएगा तो BD is equal to A T आ जाएगा अब देखो यहां से BD की value V minus U भी आई थी और BD की value A T भी आई है ना अब दोनों को equal to रख दोगे जब दोनों को आप लोग equal to रखोगे तो यहां पर क्या आ जाएगा V minus U is equal to A T ठीक है फाइनली V is equal to U plus A T यह आपकी क्या हो गई equation हो गई first equation हो गई कौनसी V is equal to U plus A T ठीक है आगे देखो आगे second है हमारा position time relation हमें बताना है तो इसमें हमने क्या माना S S हमारा यहां पर क्या है distance है ध्यान रखना हमेशा S हमारा distance है कभी speed मत समझ लेना इसको यहां पर area of trapezium हम लोग रखेंगे area of trapezium कहा बन रहा है यहां देखो यह parallel side हो जाएंगी दोनों यहने के BC और OA parallel sides हो जाएंगी और यह AB और यहां पर OC यह दोनों lines हो जाएंगी ठीक है तो ध्यान रखना parallel sides कौन सी है AO और यह क्योंकि यह दोनों तो parallel हमेशा रहेंगी कभी मीट नहीं होगी यह पूरा trapezium है यह वाला ऐसे करके यहां था ठीक है यह trapezium अब जहां से देखेंगे तो इस trapezium में हमें rectangle दिख रहा है और एक triangle दिख रहा है हां से यहां तक का तो अभी पहले वाले में हम लोग क्या करेंगे दोनों को separate separate लगाएंगे formula area of rectangle plus area of triangle area of rectangle के लिए हम लोग क्या रखेंगे length into breath length कितनी है यह वाली है ठीक है length है हमारी और breath कितनी है हमारी DC या AO बोल सकते हो कुछ भी तो यह breath हो गई हमारी और यह OC हमारी क्या हो गई length हो गई जब दोनों को multiply करो गई भी value बाद में रखेंगे भी पहले general लिख लेते है उसके बाद triangle क्या होता हाफ into base into height होता हाफ लगा दिया base क्या है हमारा AD है और height कैंए BD है वह हमने हाँ पर रख दिया अब देखो OA की value कितनी थी OA की value U थी OC की value कितनी थी OC बराबर हमारा AD था ना कहां गया OC बराबर AD है ने कि क्या था T था और BD की value क्या निकाली थी हमने हाँ पर AT निकाली थी clear? आप देखो आप इसको put कर दो यहाँ पर तो S तो यहाँ पे रहेगा ही रहेगा O A की जगाँ पे क्या पूट करोगे U O C की जगाँ पे क्या करोगे T पूट करोगे यहाँ पे और Half है Half का Half लगा दे हैं यहाँ पे AD की जगाँ पे क्या पूट करोगे T पूट करोगे और BD की जगाँ पे 80 put करोगे जब पूरे को solve करोगे तो t into 2 t square हो जाएगा और a यहां पर रह जाएगा तो एक second equation हमारी बन जाएगी s is equal to ut plus half 80 square then final हमारा third equation है position velocity relation position velocity relation में अब आपको area of trapezium लगाना है oabc में वही वाला oabc वाला है और trapezium का formula क्या होता है sum of parallel half into sum of parallel side into height होता है तो half हमने यहां पर रखी दिया है और sum of parallel side parallel side मैंने आपको बताया था यह दोनों parallel side होंगी इनका sum करना यहने कि oa plus bc oa plus bc into height क्या है हमारी oc है हमारा क्या हो जाएगा t हो जाएगा bc की value कितनी है v है यह पूरे की value कितनी है v है और यहां पर oa की value कितनी है u तो क्या हो जाएगा s is equal to value रखो तो आपको यह equation मिलेगी s is equal to u plus v और multiply हो जाएगा T से 2 से divide हो जाएगा हम जानते हैं हम T की value निकाल सकते हैं कैसे अभी हम लोगों ने पढ़ाता V is equal to U plus AT तो अगर मैं हाँ से value निकालो तो V पहले U minus हो जाएगा then A divide हो जाएगा तो T की value का निकली V minus U upon A तो इस value को मैं अगर इसमें put कर देता हूँ इस वाले T की जगहा पर तो मेरे पास कुछ इस तरीके की equation आ जाएगी V plus U V minus U अब हम लोग जानते हैं कि A plus B A minus B का formula क्या होता है A square minus B square इसको यहाँ ही पर रहने दो A square minus B square कर दो 2 A को S के साथ multiply मिले आओ तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 2 A S हो जाएगा और यह V square minus U square तो यह आपकी third equation बन जाएगी इसी तरीके से आपने तीनों की तीनों graphical motion की equation जो है आप लोगों ने solve कर ली अब आपका एक last topic बचता है छोटा सा circular motion उसको भी मैं आप लोगों समझा देत समझा दूंगा बाकी हम लोग जब वो करेंगे अपना mcq questions करेंगे तो उसमें हम लोग cover up कर लेंगे ठीक चलिए देखो यहाँ पर circular motion uniform circular motion की जब मैं बात करता हूं अभी हमने पहले पढ़ा था speed का formula क्या होता है distance upon me time होता है ठीक है देखो आपने यह पढ़ा है लेकिन नापते हैं तो हम लोग circumference नापते हैं और circumference और circle क्या होता है 2 pi r time को t रहने दो और speed को v रख दो तो क्या हो जाएगा v is equal to 2 pi r upon में t हो जाएगा बास समझ में आई 2 और pi यह दोनों तो constant है यहने के pi की value कितनी है 22 बटे में 7 22 अपन में 7 यह तो constant है बस depend करता radius के उपर depend करे और बस इस तरीके से हम लोग क्या करेंगे circular motion अगर कोई object करता है तो हम लोग उसका radius भी निकाल सकते हम लोग उसका time भी निकाल सकते हम लोग उसकी velocity भी निकाल सकते है अगर चैनल पर नए हो वीडियो अच्छी लगी समझ में भी आया तो चैनल को subscribe कर दो और वीडियो को like क करके अपने दोस्तों के साथ share भी कर दो all of you मिलते हैं mcq questions में